मणिपुर में सरकार, प्रशासन, सिक्योरिटी फोर्सेस सब मिलकर हालात को ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं। होम मिनिस्टर अमित शाह लगातार मणिपुर के हालात पर नजर बनाए हुए हैं और दिन में तीन बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपडेट दिया जाता है। लेकिन विरोधी दलों की मणिपुर पर राजनीति जारी है। अब मणिपुर के हालात का जायजा लेने के लिए कल विपक्षी दलों के 20 MP मणिपुर जाएंगे। इनमें कांग्रेस, NCP, RJD, JDU, उद्धव ठाकरे की शिवसेना, समाजवादी पार्टी, लेफ्ट पार्टीज, तमिलनाडु की DMK और VCK, आम आदमी पार्टी और TMC के सांसद होंगे। विरोधी दलों के डेलीगेशन में अधीर रंजन चौधरी, सुष्मिता देव, राजीव रंजन और ललन सिंह, मनोज झा, जयंत सिंह, जावेद अली खान, अरविंद सावंत और TMC की सुष्मिता देव हैं। सुष्मिता देव ने कहा कि विपक्षी दलों ने तो सरकार से एक महीने पहले ही अपील की थी कि मणिपुर के हालात का जायजा लेने के लिए एक ऑल पार्टी डेलीगेशन भेजा जाए, लेकिन सरकार ने उनकी बात नहीं मानी। इसलिए अब विरोधी दलों का डेलीगेशन खुद मणिपुर जाएगा और वहां लोगों से बात करेगा और उन्हें यह भरोसा दिलाएगा कि पूरा देश मुश्किल की इस घड़ी में मणिपुर के लोगों के साथ है।
अमित शाह जी मणिपुर गए, करीब तीन दिन वहाँ रहे। हमने मीडिया में देखा कि उन्होंने बहुत लोगों से बातचीत की और सरकार से भी बातचीत की, पर मणिपुर के परिस्थिति में कोई परिवर्तन नहीं आया। उचित था कि सरकार की तरफ से एक ऑल पार्टी डेलीगेशन मणिपुर भेजना, पर सरकार के पास जब हमने ये मांग रखा, अभी नहीं, एक दो महीने हो गए, तो उन्होंने उसको कोई महत्व नहीं दिया। जब तक सरजमीन पे जाकर परिस्थिति हम नहीं देख पाएंगे, हमें जो भी आज दिख रहा है मीडिया पे दिख रहा है, वहाँ पर आप जानते हैं इंटरनेट भी बंद है, तो वहाँ जाके रिलीफ कैंप्स में जाना, सबसे मिलना और गवर्नर से भी मिलना, ताकि हमें समझ आए कि इसका समाधान क्या है। क्योंकि जब तक समाधान नहीं होगा, देखिए ये सत्र खत्म हो जाएगा ग्यारह अगस्त को, फिर क्या? तो इसलिए वहाँ जाना बहुत ज़रूरी है ताकि हमें सरजमीन पर जाके पता लगे कि वहाँ पे क्या समस्या है, वहाँ के लोग क्या चाहते हैं, वहाँ की सरकार में क्या कमियाँ हैं और किस तरह की समस्या है।
NCP की तरफ से सांसद मोहम्मद फैजल भी कल मणिपुर जाएंगे। मोहम्मद फैजल ने कहा कि विपक्षी सांसदों के इस दौरे का मकसद मणिपुर के लोगों के जख्मों पर मरहम लगाना है। वो वहां के जमीनी हालात का पता लगाएंगे।
कल हम इम्फाल जाएंगे, फिर इम्फाल से बाकी का जो भी कोऑर्डिनेशन होगा वहाँ की लोकल कमेटी अपने ऑपोजिशन का जो टीम बने हुए हैं वो टीम पूरा तैयारी करके फिर आगे की जो सोच लेंगे। हम वहाँ जाके हकीकत में ग्राउंड लेवल पर क्या हो रहा है ये महसूस लेना चाहिए, वहाँ जो अफेक्टेड है जो लोग हैं उनसे मिलने की कोशिश भी करना चाहिए। इस बात को लेकर फिर अपोजिशन की तय हुआ कि पार्लियामेंट इसकी आज खत्म होते ही सैटरडे संडे का दिन जो पार्लियामेंट नहीं होगा उसी दिन वहाँ जाके फिर डायरेक्टली उनसे इंटरैक्ट करेंगे, क्या है उनकी बीच में उनकी पीड़ा क्या है, क्या क्या मुश्किल दौर से वो गुजरा है, उनको क्या चाहते हैं पार्लियामेंट से, हम उन, उन क्या उम्मीद रखते हैं एमपी से, वो सारे चार्ज उनसे जाके बात करके डायरेक्टली उनकी पीड़ा को समझने के लिए हम जाने की जरूरत।
हालाँकि पूर्व केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने कहा कि विपक्षी दल मणिपुर जाकर तसल्ली कर लें, देख लें कि केंद्र और राज्य सरकार की राज्य सरकारें वहाँ क्या कर रही हैं। रविशंकर प्रसाद ने कहा कि वो विरोधी दलों के सांसदों से इतनी उम्मीद जरूर करेंगे कि वो मणिपुर जाकर वहाँ के हालात बिगाड़ने, लोगों को भड़काने की कोशिश नहीं करेंगे, गर्म माहौल में आग को और भड़काने की कोशिश नहीं करेंगे।
बाकी विपक्षियों को मैं क्या कहूँ, कांग्रेस पार्टी को क्या हो गया है तो देश में शासन कर चुकी है। अगर बहस चलती तो इनके समय में नॉर्थ ईस्ट में क्या क्या किया गया हम बताते। 500 बार मंत्री गए हैं नॉर्थ ईस्ट, मैं भी गया था जब मंत्री था। प्रधानमंत्री जी कितनी बड़ी बात है, 50 बार नॉर्थ ईस्ट गए हैं। आज नॉर्थ ईस्ट कहाँ से कहाँ विकास के पैमाने पर है, ये इनको पचता नहीं है। अरे कभी तो राष्ट्रहित में ऊपर उठिए, लेकिन राहुल गांधी की अगुवाई में राष्ट्रहित की बात करना क्या करो, पीड़ादायक है।
विरोधी दलों के सांसद मणिपुर जाएँ, इसमें कोई बुराई नहीं है, अच्छी बात है। मणिपुर के लोगों के साथ पूरे देश को सॉलिडेरिटी दिखानी ही चाहिए। इससे पहले राहुल गांधी भी मणिपुर का दौरा कर चुके हैं। उन्होंने रिलीफ कैंप्स में रह, रह रहे लोगों से मुलाकात भी की थी, गवर्नर से मिलकर उन्हें कुछ सुझाव भी दिए थे। लेकिन उसके बाद कांग्रेस के नेताओं ने इस पर सियासत की। उम्मीद करनी चाहिए विरोधी दलों के नेता मणिपुर जाकर वहाँ राजनीतिक बयानबाजी नहीं करेंगे, क्योंकि इस वक्त मणिपुर में जो हालात हैं उनमें सरकार और विपक्ष अगर एक साथ खड़े हों तो अच्छा मैसेज जाएगा, मणिपुर के लोगों का हौसला बढ़ेगा, उन्हें सिस्टम और सरकार के प्रति भरोसा पैदा होगा। लेकिन विपक्ष का जो रवैया है, विरोधी दलों के जो तेवर हैं, उसे देखते हुए लगता है कि मणिपुर में जाकर भी सियासत ही होगी, क्योंकि पार्लियामेंट में अविश्वास प्रस्ताव मंजूर होने के बाद भी मणिपुर पर चर्चा को लेकर विरोधी दलों का हंगामा जारी है। लोकसभा में रोज की तरह आज भी विरोधी दलों के सांसदों ने एडजर्नमेंट मोशन का नोटिस देकर प्रश्नकाल को स्थगित करके मणिपुर पर चर्चा कराने की मांग की। स्पीकर ने नोटिस को नामंजूर कर दिया तो हंगामा शुरू हो गया। ऑपोजिशन के मेंबर प्ले कार्ड लेकर वेल में पहुँच गए, स्पीकर के सामने खड़े होकर नारेबाजी करने लगे। जवाब में सत्ता पक्ष के सांसदों ने भी मोदी मोदी के नारे लगाने शुरू कर दिए। शोर शराबे के कारण सदन की कार्रवाई स्थगित कर दी गई। इसके बाद स्पीकर ने विपक्षी दलों के फ्लोर लीडर से अपील की कि वो कोई रास्ता निकालें जिससे सदन की कार्रवाई चल सके।
हालांकि जब सदन की बैठक दोबारा शुरू हुई तो फिर नारेबाजी होने लगी। इसके बाद लोकसभा को सोमवार तक के लिए स्थगित कर दिया गया। जब विरोधी दलों के नेताओं से पूछा गया कि no confidence motion मंजूर होने के बाद अब हंगामा क्यों कर रहे हैं, तो विपक्ष के नेता अधीर रंजन चौधरी ने कहा कि अविश्वास प्रस्ताव मंजूर होने के बाद भी सरकार उस पर चर्चा कराने के बजाय बिल पे बिल पास करवा रही है, इसलिए हंगामा हो रहा है।
प्रश्न है कि विधेयक को पारित किया जाए। मेरे विचार में निर्णय हाँ वालों के पक्ष में हुआ, हाँ वालों के पक्ष में हुआ, प्रस्ताव स्वीकृत हुआ।
कि रूल 198 के अंदर हमें no confidence motion दिए जाते हैं और उस कानून के मुताबिक जल्द से जल्द ये जो अनास्था प्रस्ताव मतलब अविश्वास प्रस्ताव है, इसमें चर्चा शुरू होना जा-, जाना चाहिए, क्योंकि सब्सटैंटिव मोशन ऑन पॉलिसी नहीं लिया जाते हैं, रूल ये कहते हैं। इसलिए मैं कल जिक्र किया था कि 1978 में जब, आ, अविश्वास प्रस्ताव आए थे सदन में, जिस दिन प्रस्ताव आए उसी दिन चर्चा शुरू हो गए। लेकिन सरकार नहीं चाहते कि स्पीकर साहब सरकार से पूछेंगे, सरकार अगर नहीं चाहते तो देर होते रहेंगे। मुझे लगता है ये ड्रैग करेगी, धीरे धीरे और आगे ले जाएंगे और बीच बीच में कोई कार्रवाई करेंगे, जैसे कि सीबीआई की जांच सौंपने का बात कर रहे हैं, किसी को पकड़े, पकड़ेंगे। अभी कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट वहाँ से कोर्ट दूसरे जगह हटा के च-, वि-, विचार किया जाना चाहिए। ये तरह तरह की बहाना और बात करके करके ये मसले को लघु मतलब पतला करने की कोशिश करेगी।
हालांकि संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने कहा कि ऐसा कोई नियम नहीं है कि अविश्वास प्रस्ताव मंजूर होने के बाद ही सदन में कोई बिल रखा जा सकता है। प्रहलाद जोशी ने कहा कि अगर विपक्ष के पास बहुमत है तो वो सरकार को बिल पास कराने से रोक ले, क्योंकि विपक्ष के हंगामे के कारण सरकारी कामकाज तो रोका नहीं जा सकता।
न अविश्वास के प्रस्ताव का चर्चा के लिए जो समय सीमा है उस समय सीमा के अंदर अविश्वास का प्रस्ताव का चर्चा होगा। पूरा जो संबंधित हमारे जो लोग हैं उसको सरकार में जो, आ, बैठे हैं वो हम उत्तर देंगे। बिल और बिल पास अगर वो उनके पास बहुमत है तो और उनके पास संख्या है तो बिल निरस्त करने दो, तब इसका जो हमारा अविश्वास का कोई जरूरत ही नहीं पड़ता है। तो बिल वो शांति से चर्चा में भाग नहीं लेते हैं और पारित करने के लिए कोऑपरेट नहीं करते हैं। हम ये जो भी उनका कंस्ट्रक्टिव सुझाव है हम ले, सुझाव है हम लेने के लिए तैयार है, लेकिन बीच में all of a sudden no confidence लाए, इसलिए कुछ हमारा सरकारी बिजनेस ही नहीं चलना चाहिए क्या?
और अगर हमको ये प्रेसिडेंट वगैरह के बारे में ऐसे बात करते हैं तो मैं बोलूँगा आप बिल आप परास्त कर दो, you defeat our bill, so then there is no question of, uh, no confidence bill at all. The same day government has to go.
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।